हेलो दोस्तों, नमस्ते दोस्तों। आज मैं जा रही हूँ मिर्ची के अचार बनाने। तो चलिए आपको मैं दिखाती हूँ कैसे बनाती हूँ मिर्ची का अचार। तो देखिए मिर्ची का हाल मैं ढक के कैसे रखी हूँ, तीन चार दिन हो गया है लेके। मेरे मिर्ची को ऐसे सुखाने की जरूरत भी नहीं पड़ा, ऐसे सूख गया मिर्ची। अभी मैं बोल बोल के थक गई हूँ, चल बेटा बना ले, वीडियो बना ले और अचार बनाना है। तो देखिए कपड़े इसको गीला करके अब मैं रात से रखी हूँ इसको ढक के कि ज़्यादा सूख ना जाए। ऐसे मिर्ची सुखाना रहता है, सुखा के भरते हैं, लेकिन ऐसे रखे रखे तो सूख ही गया है, तो ज़्यादा सुखाने की ज़रूरत ही नहीं है। तो अब इसको मैं भरूंगी फिर सुखाऊंगी अच्छे से। की देखो
आप ना बस गुस्सा ही करते रहिए।
मैं गुस्सा कर रही हूँ बेटा, अचार बनाना है, खराब है मालूम है।
हाँ
तीन सौ रुपये किलो दिया है, तीन सौ रुपये किलो। आई इतना महंगा मैं लेके आई हूँ कि नहीं मेरे बच्चे खाते हैं तो उसके लिए बनाना है मुझे अचार, लेकिन आप सुनने के लिए तैयार नहीं हो, क्या करें।
हाँ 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 मैं पाँच छः दिन से बोल रही हूँ कि वीडियो बना लीजिए, सबको बताइए कि कैसे बना रहे हैं आप, पर आप है कि बनाने के लिए तैयार ही नहीं हो रहा है, बोल रहे कि मैं बाद में बना लूँगी।
अच्छा, तो फ्रेंड लोग को भी पता चल जाएगा कि तनिष्का में गलती है कि मेरे में गलती है, ठीक है, कि कौन वीडियो नहीं बना रहा है, कौन बोल रहा है बना लीजिए बना लीजिए, ठीक है।
ठीक। हम्म
हाँ, इसको मैं मिर्ची को ऐसे दल घोटना से जैसे दाल मथते हैं ना, तो उस तरह हम ऐसे ऐसे घुमा देंगे कि अंदर के बीज छोड़ देगा। तो कट करेंगे ना तो इसमें से बीज आराम से निकल जाएगा। जैसे कि हम इसको ऐसे कट करेंगे ना, ठीक है, तो देखिए इसमें का बीज है, किसी पतले लकड़ी से कुछ से चाहे चाकू से ऐसे करके आराम से निकल जाएगा। तो ये है चाकू, ये है मिर्ची। अभी चलती हूँ मैं, इसको मैं खा लेती हूँ। नहीं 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 ऐसे कैसे खा लूंगी, तो पहले अचार बनाऊंगी फिर खाऊंगी ना बाद में।
तो बना लीजिए अचार।
कटिंग कर लेती हूँ।
अब क्या करने जा रहे हैं?
तो इसको कट करके अच्छे से बीज निकालूंगी। इसको सारी मिर्ची कट कर लेती हूँ पहले, इस तरह कट करेंगे। अभी पूरा मैं डंडी को, मिर्ची के डंडी ऐसे निकाल निकाल के हटा देती हूँ, फिर कट कर लूँगी।
नहीं तो ऐसे बहुत टाइम लगेगा।
हाँ, इसे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, बना लूँ जल्दी। तो इसमें तो टाइम तो लगता ही है ना। हाँ, कितना हाथ चलाऊँ, अभी कर रही हूँ, इसमें तो टाइम लगेगा।
इसको मैं तोड़ूंगी,
क्यों?
उसमें मिर्ची का वो निकालनी है, डंडी कहाँ से लेके आऊँ। इसको जा रही हूँ मैं काटूंगी इसको।
कौन से चाकू से काट रहे?
किससे काटूं, किससे काटूं पहले बताओ।
मम्मी वो लोग फेल हो गए।
वो नहीं, उससे नहीं होगा, उसका लकड़ी उकड़ी अंदर घुस जाएगा ये मिर्ची के अंदर, तो फिर अलग ही दिक्कत हो जाएगा। इसके लिए वो नहीं, चम्मच से देखते हैं, चम्मच से निकालेंगे। ये क्या है मनु? हाँ, मैं इसमें काट के डाल रही हूँ, रख रही हूँ। मैं इधर थोड़ा सा काम करने लग गई, जब तक ये क्या है, ये बीज सब काट के नीचे फेंक रही है। ये फेंकते नहीं है, इसी में डालती है। अभी देखो इसमें इधर मैं खाली कर देती हूँ। <laughs> गाड़ी पर से उतर रहा है ना, इसके लिए बोल रहा है, बकरी बोल रही है। <laughs> क्या बोल रही है, क्या है मैं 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 कर रहे हैं।
ये क्या कर रहे हैं अभी आप?
ये सब तो बीज नीचे फेंक रही है, बीज सारा निकाल निकाल के फेंकती नहीं है बेटा। इसी को फिर से हम इसको ना हल्का ये कटर कटिंग में रख के कटर कटर में, और उसको फिर मसाला के साथ मिक्स करके फिर इसमें भरते हैं। ठीक है, पूरा देखिए इसको अंदर खोखला कर दिए हम। हम इस तरीके से सारी मिर्ची को बीज निकाल लेंगे। तो ये सब मसाला है, अभी जल्दी मसाला रेडी करने, तो मसाला रेडी कर लेती हूँ।
क्या करेंगे इसका?
धनिया भूनूंगी हल्का सा भून के, और ये जीरा भूनूंगी।
धनिया है, ये जीरा,
ये जीरा है, थोड़ा सा गोल मरीच है, और ये बड़ी वाली इलायची है, मेथी, अजवाइन, और इधर मंगरैल है जो कलौंजी बोलते हैं, काला कलौंजी, कलौंजी बोलते हैं वो है।
हम्म
और फिर सौंफ, हल्दी, मिर्ची पाउडर, ये सब घर में मेरे मसाला है।
ये हल्दी मिर्ची सब भुनेंगे।
नहीं नहीं, सिर्फ मैं धनिया आज ये भूनूंगी, जीरा। तो पहले हाँ ये भून लेती हूँ, जीरा, धनिया,
धनिया और जीरा, ये सब जीरा। और ये क्या है?
वो गोल काली मिर्च।
काली मिर्च, बड़ी इलायची, इसको पहले भूनेंगे।
हाँ, तो इसको पहले भून के निकालूंगी।
क्या है मम्मा ये?
ये सरसों है, ये राई है। तो आपके पास अगर सरसों रहेगा तो आप सरसों डाल सकते हैं, और राई है तो राई डाल सकते हैं। तो मैं दो, हाँ मेरे पास ज़्यादा पीला सरसों था और राई कम था, इसके लिए मैंने कम राई ली हूँ और सरसों है।
तो आप तो दोनों रखे।
लेकिन पुराना रहेगा, पिछले साल के सरसों राई जो भी रहेगा हम वो यूज करेंगे, क्योंकि जल्दी अचार खाने के लिए मिल जाता है, तैयार जल्दी हो जाता है अचार, इसके लिए हम पुराना लेते हैं। तो आपके पास जो है सरसों भी डाल सकते हैं और राई भी डाल सकते हैं, लेकिन आप दोनों है तो दोनों डाल सकते हैं।
हमारे पास दोनों है तो दोनों डाल रही हूँ। थोड़ा सा भून लेती हूँ, हल्का हल्का भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। धनिया भी भून रही हूँ। धनिया पाउडर भुना हुआ रखा हुआ था, तो सबूत अक्खा धनिया रखा है तो मैंने इसी को कुछ ओ आमचूर बनाऊंगी।
ये क्या है मम्मा?
वो आम को काट के बारीक बारीक सुखाई हूँ, अब उसको सूख गया है, अब उसको मैं पीसूंगी।
ये आम,
आमचूर की जगह पे ये डालूंगी। तो आमचूर जो बनाते हैं कंपनी में, आमचूर जो बनाते हैं कंपनी में, हम घर में बना रहे ये आमचूर।
हमारा नेचुरल आमचूर पाउडर।
इसको हाँ नेचुरल आमचूर है। ये भुना गया है धनिया। क्या है ना, मसाला मैं भूनती हूँ इसलिए अचार लेके हल्का हल्का कि खुशबू बहुत अच्छा आता है अचार में। मेथी भी भून लेती हूँ। इसको मेथी को दरदरा में पीसूंगी, ज़्यादा बारीक नहीं पीसूंगी। तो डाल के भून लेती हूँ।
मेथी भून लिया है, ये ये भुना गया, गरम है।
अब ये भून गया भून।
ये धनिया का, मेथी का, जीरा और सौंफ का सबका खुशबू मिलके इतना अच्छा खुशबू आ रहा है ना, मज़ा आ रहा है।
हाँ तो अभी अभी मसाला भून रही हूँ ना, इसके लिए खुशबू आ रहा है। ये भुना गया है, अब इसको भी निकाल लेती हूँ।
तो मैं आपको एक और चीज़ दिखाती हूँ। ये देखिए, ये है आंवला का अचार जो पापा जी को बहुत पसंद है। इसे अभी ये बन गया है, इसे धूप में रखा है धूप लगने के लिए। तो ये बहुत टेस्टी है, मैं तो थोड़ा थोड़ा टेस्ट भी कर रही हूँ इसमें से। मम्मा, आंवला का अचार बन गया है क्या?
हाँ हाँ अच्छा वो बन गया, रेडी है। थोड़ा सा उसमें तेल डालूंगी। हम्म बस रेडी हो जाएगा। तेल डाली हूँ और डब्बे में अब डालने के लिए रेडी करना है। सरसों नहीं भुनी हूँ, भुनने से क्या होता है, कड़वा हो जाता है, तो सरसों नहीं भुनना है, राई सरसों नहीं भुनना है, इसको कच्चे पीसना है। धो के सुखा ली हूँ, अभी सूख गया है, अब इसको भी पीस लेती हूँ। सरसों है ये, मैं थोड़ा सरसों ज़्यादा इसलिए पीसी हूँ कि आम के भी अचार बनाना है, अगर बच गया तो उसमें भी काम आ जाएगा। ये तीन पाव था ये सरसों, तो ये तो लग रहा है बहुत ज़्यादा मसाला हो जाएगा।
थोड़ा मैं निकालूंगी सरसों में से, चम्मच दो ना बेटा। अरे धनिया भी पीस लेती हूँ, धनिया इसको भी पीस लेती हूँ। पिसा गया, पीस के हो गया धनिया। अब ये मैं डाल रही हूँ जीरा और काली मिर्च और फिर बड़ा वाला इलायची, इसको साथ में डाल के पीस लेती हूँ। ये आम के जो सुखाई हूँ इसको भी पीस लेती हूँ।
बना रहे अभी आमचूर पाउडर, उसमें कुछ और मिक्स करते हैं,
आमचूर एक काम कुछ भी नहीं, बस यही मसाला में रख के मिक्स कर देंगे इसमें। ये सुखाई थी ना कि नहीं ये रहता तो आमचूर डालते हम, और जिनके पास नहीं है ये तो आमचूर पाउडर ही डालते हैं। हमारे पास था तो हम ये आम के सूखा हुआ तो हम आमचूर बना रहे हैं, तो हम ये डाल रहे हैं।
तो यहाँ पे ये जीरा वो सब भी पीस लिया, ये धनिया और ये सरसों। अब मम्मी जा रही है ये पीसने। We are ready.
अब ये है, देखिए कितना बारीक है, देखो ये देखो आमचूर तो लेके आती हूँ तो ऐसे ही रहता है ना, तो क्या है ना गुठली के साथ में पीस देते हैं कंपनी वाले।
ये कैसा भाप निकल रहा है। हम्म
ये हम घर में बनाए, इसलिए आम को पीस रही हूँ, कट करके बारीक बारीक सुखा के। अब इसको पीस के घर में रख सकते हैं, डब्बे में भर के स्टोर करके रख सकते हैं। किसी भी चीज़ में लगता है ना खट्टा आमचूर उमचूर, तो ये आमचूर के काम आता है।
तो क्या करने जा रहे हैं अभी आप?
अभी सब सारा मसाला रख के मिक्स कर हाँ मिक्स कर लेती हूँ।
ये सारा मसाला लेके बैठे हैं,
अगर मसाला थोड़ा सा एक्स्ट्रा होना चाहिए मसाला, इसलिए कि बच जाएगा तो हम स्टोर करके भी रख देंगे तो सही रहेगा, वैसे रहेगा, ख़राब नहीं होगा। और नहीं तो ऊपर से मिर्ची जब बर्तन में डालेंगे तो ऊपर से मसाला भी डाल सकते हैं, ये तो ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है खाने में, लेकिन एक्स्ट्रा होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए मसाला। तो ये सारे मसाला मैं रख लेती हूँ, चलेगा।
यानी कि एक्स्ट्रा हो जाएगा तो चलेगा, पर कम नहीं होना चाहिए।
नहीं होना चाहिए, क्यों कम हो जाएगा ना तो क्या है ना, एक तो मिर्ची वेस्ट हो जाएगा और सारा मसाला फिर से तैयार करना पड़ेगा। ऐसे
अब ये क्या कर रही है, क्या है?
ये उसमें के बीज है, इसको दरदरा में कटर में मैंने ऐसे से घुमा के पीस ली इसको, तो इसको भी इसी में मिक्स करूँगी। सब मसाला रख के मैं मिक्स कर लेती हूँ, पिसा हुआ जो भी मसाला है। ये आमचूर पाउडर है, इसको भी डाल देती हूँ। ये है अजवाइन, ये सौंफ है,
डाल दो।
ये लाल मिर्ची पाउडर है, खतरनाक लवंगिया मिर्ची, ये मेथी भुना हुआ अब पीस ली हूँ। ये मंगड़ैल है, इसको भी डाल देती हूँ।
ये हल्दी पाउडर है, ये नमक है, तो हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे हिसाब से।
इतना सारा मसाला लगता है,
हाँ,
मुझे मुझे तो पानी आ रहा है देख के।
अभी नमक थोड़ा इतना रख ही लेती हूँ क्योंकि ये पहले चखूंगी मसाला, फिर मैं नमक डालूंगी। ज़्यादा हो जाएगा तो फिर निकाल नहीं पाएंगे, लेकिन इसमें चटक तो लगता ही है नमक, चटकदार बनाना पड़ता है तो टेस्टी लगता है।
अब इसे मिला लेंगे,
अब इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी।
जलन नहीं होगा हाथ में।
क्या है, मैं मेरा आदत हो गया है बनाते बनाते। अगर आप लोग जो नया बना रहे होंगे वो तो ग्लव्स पहन के ही मसाला मिक्स करें। घंटा से मैं बैठी हूँ, क्या आप ले ले वीडियो ले ले, सुनने के लिए तैयार नहीं है।
हाँ तो कुछ काम कर रही थी।
अभी ये लहसुन मैं कूट ली हूँ। लहसुन आपको लगेगा तो आप डाल सकते हैं, नहीं अगर डालना है तो आप नहीं डाल सकते हैं, लेकिन लहसुन डालने से बहुत टेस्ट आता है। ऐसे भी टेस्टी है, लेकिन मैं लहसुन डाल रही हूँ।
कितना स्पीड बोलता है, अड़ा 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 अड़ा,
अच्छा,
इतना स्पीड कौन बोलता है।
इसलिए मिक्स करती हूँ। हींग है, हींग भी डाल देती हूँ, और हजमा के लिए और खुशबू के लिए बहुत अच्छा रहता है, तो इसके लिए हींग भी डाल रही हूँ। क्या है, तेल है, तेल थोड़ा सा ही डालूंगी क्योंकि हम अचार में मसाला भर नहीं पाएंगे अगर ज़्यादा तेल डाल देंगे तो। तो हम इसे सूखा सूखा ही रखेंगे। अभी हम थोड़ा सा तेल डालेंगे तो बाद में डालेंगे ना तेल, अभी तो थोड़ा सा ही लगेगा मिक्स करने के लिए तेल।
आप तो इतना सारा तेल मंगा रहे हैं पापा जी से।
इसमें मैं सरसों तेल है, गरम करने कोई ज़रूरत नहीं है।
कौन सा तेल है ये?
घर का जो रहता है सरसों अपने खेती का, तो उसको गरम करना रहता है। ये मार्केट का सरसों का तेल है तो इसमें गरम करने कोई ज़रूरत नहीं है। अगर गरम करके डालेंगे भी तो सही है, गरम करके ठंडा करके डालना है। तो हम कच्चे डाल रहे क्योंकि हमें पहले से अचार है तो वो खाने के लिए अभी है। और <laughs> अभी सरसों तेल डाल दिए।
हो गया हो गया, सरसों तेल डालना है, चलिए डाल दीजिए।
से
क्या बोल रहे हैं?
मेरा गला बैठा हुआ है सर्दी खांसी से।
<laughs> ये तेल डाल के अभी मिला रहे हैं।
क्या खुशबू आ रहा है अचार में से।
मुझे खाने का मन कर रहा है, मैं चाह रही हूँ दूस...
ये ये अभी समझो रेडी हो गया है मसाला। क्या है ना, थोड़ा धूप में पकाते हैं कि खराब ना हो अचार। अगर इस तरीके से आप लोग बनाएंगे अचार ना, कभी भी खराब नहीं होता है अचार। अगर मसाला बच गया इसको भी रख देंगे स्टोर करके तो बहुत अच्छा है। मैं डबल डबल बोल रही हूँ, आप लोग भी बोलेंगे कितना बात करती है मेरी बेटी जैसे। तो आप बोल रहे नहीं, मेरी बेटी मतलब बोलेगी मम्मी कितना बात करती है, बोलते रहती है।
मैं बात करती हूँ। अच्छा तो ये देखिए पापा जी मम्मा सब बैठ के बना रहे हैं।
तो पापा जी अभी आया, ठीक है, बोल रहे कि हम हाथ लगा दिए तो इसका टेस्ट बढ़ गया है।
हाँ सही बात है,
इतना सा बचा है इसलिए आज
देख लिए कि हाँ हम बैठे कब से बैठे हैं ना, तो अब उनको लगा हाथ पैर दर्द हो रहा है, चलो थोड़ा सा हेल्प करते। कितना बचा था, दस बारह तो बच्चा था।
लेकिन कुछ भी हो हमने हाथ लगा तो टेस्ट बढ़ने वाला है इसका।
तो हम इस तरीके से डालेंगे इसमें थोड़ा थोड़ा मसाला डाल के, एक चम्मच के पीछे से डंडी से है ना, अच्छे से हम अंदर मसाला पूरा भर देंगे। पूरा यहाँ तक ले टाइट होना चाहिए, फिर टेस्ट आएगा खाने के लिए अचार। ये अगर खाली रहेगा तो फिर मज़ा नहीं आएगा खाने में अचार।
तो फिर अंदर खाली खाली लगेगा।
हाँ, और थोड़ा सूखता है तो फिर थोड़ा तो ढीला हो ही जाता है, तो इसके लिए पूरा अच्छे से चम्मच से भरना होता है। तो आज मैं जा रही हूँ धूप में अचार डालने। ये आम का अचार है फड़ा वाला, और ये मिर्ची एक ट्रे उधर रखा हुआ है। तो हम चलते हैं धूप में रख देते हैं सूखने के लिए। तीन दिन तो सुखाऊंगी, आजकल का धूप बहुत कड़क है, तो अच्छे से सुखा के रखेंगे तो खराब नहीं होगा। चलते हैं छत पे अचार सुखाने। अचार रख दी हूँ धूप में सूखने के लिए। पूरा दिन कड़क धूप लगेगा ये, दो दिन के धूप में तो सूख ही जाएगा ना जी, कड़क धूप है ना। तो रेडी है अचार डब्बा में डालने के लिए, और गला बैठा हुआ है। तो अभी देखिए तीन दिन में सुखाई अचार।
कितने दिन से सूखा है इसे?
अभी क्या है ना, खराब नहीं होगा अचार, देखिए। और ये तेल गरम करके ठंडा कर ली वो तेल को, पूरी ठंडा होना चाहिए तेल। तो हम सारे अचार को सबको डाल देती हूँ तेल में, ऐसे ताल डाल डाल के डुबो डुबो के नीला नीला के अब हम सारे डब्बे में डालेंगे।
तो तब तो अचार को तेल में नहला रहे।
हाँ तो नहला रहे इसको ना, जैसे तनिष्का बोलती थी ना
हाँ
निकाल देंगे तेल से और डालेंगे
कि हाँ, तो तनिष्का बोलती थी ना, तनिष्का कहाँ है तनिष्का, तो तनिष्का बोलती थी मम्मी मैं इधर हूँ बाथरूम में। क्या कर रही है बाथरूम में? तो मम्मी मैं मोबाइल को नहला रही हूँ घस घस के। तो वही है, ये अचार को हम नहला रहे हैं तेल में।
घस घस के,
हाँ
तेल में लपेट लपेट के।
अगला दोनों भी बना जाएगा जी।
दोनों में आएगा।
सुबह तो टाइम नहीं मिल रहा है आपको,
अभी क्या करें, बच्चे के एग्जाम एग्जाम चालू है, एग्जाम चालू है, अभी एग्जाम चालू है, अभी अचार डालना है, हाँ रखना है डब्बे में, जो बर्निल है जो भी है जिसमें डालना है।
तो टाइम क्या हो रहा है? ये हो रहा है टाइम ग्यारह बज रहा है और यहाँ पे ये अचार का काम किया जा रहा है।
अब मैं परेशान हूँ डाला में, कोई नहीं बना रहा है मेरा वीडियो।
ये डब्बा तो भर गया,
अब उस दूसरे डब्बे में डालेंगे ना।
अभी तो बहुत सारा है।
हाँ ये दूसरा डब्बा जो डाली थी अचार दूसरे डब्बे में तो छोटा पड़ गया था, इसके लिए बड़े डब्बा में डाल दी हूँ, बड़े बर्नील में डाली हूँ तेल। अब ये इसमें तेल डाल देती हूँ, भर के डाल देती हूँ तेल, और इसको धूप में डालेंगे।
तो अब हमारा अचार अच्छे तरीके से रेडी हो गया है। इसे अभी आप और चार से पाँच दिन तक धूप में रख सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिएगा नहीं। Bye bye.